हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई यूटूब चैनल टीके स्मार्ट इस्टिडी डेली करेंट अफेर्स के वीडियो स्रीज में आपका स्वागत है आज दस सप्टेंबर दुयार उन्निस दस सप्टेंबर दुयार उन्निस से करेंट अफेर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट कोशन बनते हैं हम इस वीडियो स्रीज में डिसकस करेंगे कोशन से रिलेटेट इंपॉर्टेट फैक्ट भी बताऊंगा यथा वीडियो के लाश्ट में आपसे एक कोशन भी पूछूंगा जिसका आंसवर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा आज के इस कोशन का पीडियो फाइल आप हमारे टेलिग्राम चैनल पीके स्मार्ट स्टेडी से डाउनलोड कर सकते हैं या मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रवाइड करा दूंगा आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कुश्टन नमबर वन विच डे सेलेबरेट्स वर्ल्ड फेजिकल थेरेपी डे विशु सारीरिक थेरेपी दिवस किस दिन मनाया जाता है इसका सही आंसोर है 8 सेप्टमबर 8 सेप्टमबर को विशु सारीरिक थेरेपी दिवस मनाया जाता है 2019 के विशु थेरेपिक दिवस कत्थी में क्रोनिक पेन मतलब पुराना दर्थ चलिए अब आपको सेप्टमबर मा के सारे इंपोर्टन डे रिवीजन कराते हैं 1 से 7 सेप्टमबर 12 नैशनल निउट्रिशन वीक राश्टी पोर्शन सप्था 2 सेप्टमबर वल्ल कोकोनेट डे 5 सेप्टमबर नैशनल टीचर्ज डे 5 सेप्टमबर कोई इंटरनेशनल डे ओफ चैरिटी 7 सेप्टमबर ब्राजीलियन इंडिपेंडनेस डे 8 सेप्टमबर इंटरनेशनल लिट्रेसी डे 8 सेप्टमबर कोई World Physical Day मनाया जाता है चलिए चलते हैं Question No.2 की तरफ हाली में किस पूर्व केंद्री कानून मंत्री और प्रसिद वकील का निदन 95 वर्स की आयू में हुआ इसका सही आंसर है राम जेट मलानी जी हाँ पूर्व केंद्री कानून मंत्री और प्रख्यात वकील स्री राम जेट मलानी जी का 8 सेप्टमबर को नई दिल्ले में 95 वर्स की आयू में निदन हो गया इनका जन्म सिंद के सिखापुर में 14 सेप्टमबर 1923 को हुआ था फौसदारी मामलों के माने जाने वकील राम जेट मलानी जी की मरित तो 8 सेप्टमबर 2019 को हो गया चलिए आपको दिखाते हैं इमेज में ये देखिए रही है राम जेट मलानी जी चलिए चलते हैं कोशन नमबर 3 की तरफ हाली में किस खिलाडी ने टेस्ट क्रिकट से सन्यास ले लिया इसका सही आंसर है मौमन दभी मौमन दभी अफगानिस्तान के आल्राउंडर प्लेयर हैं इन्होंने अपने जीवन काल में 3 टेस्ट मैच ही खेले हैं जिसमें इन्होंने सिर्फ 33 रन बनाएं तथा 8 विकट भी हासिल किया चलिए आपको दिखाते हैं इमेज में यह है अफगानिस्तान के आल्राउंडर मौमन दभी इन्होंने तीन टेस्ट मैच 33 रन बनाएं तथा 8 विकट लियें चलते हैं कोशन नंबर 4 की तरफ प्रोसों का एकल उएस ओपें 2019 किस ने जीता इसका सही आंसर है रफेल नडाल जी हाँ वर्ल्ड नंबर 2 खिलाडी रफेल नडाल ने चोथा यूस ओपें किताब जीत लिया उन्होंने दुनिया के नंबर 5 वे खिलाडी देनियल मेदवेदेव को हराया ये इस पैनिस खिलाडी ने 19 भार ग्लैंड स्लैम प्रोस किताब जीत कर रोजर फेडरड के बाद दूसरे इस्थान पर है रोजर फेडरड ने 20 ग्लैंड स्लैम प्रोस एकल खिताब जीता है चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं ये हैं रफेल नडाल Q5 पे जाने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कर दें अधि पसंदा रहा तो लाइक जरूर कर दें तथा आप लोग रोज सुबा मॉर्निंग में बिस्तर छोड़ने से पहले हमारे Current Affairs के वीडियो को देखना ना भूले तथा आप इसको देखने की आदत बना ले क्योंकि जो चीज़ आप आदत बना लेते हैं वो आपको मन्जिल तक जरूर पहुचा के ही दम लेती है चलिए चलते हैं Question No.5 की तरफ महिला Singles US Open 2019 किस ने जिता इसका सही आंसर है बियाका एंडरुस्कू बियाका एंडरुस्कू 19 साल की करनडाई प्लेयर हैं इन्होंने ये खिताब पहली बार जिता है इन्होंने 23 बार की चेंपियन अमिर्की दिगज स्रेना विलियम्स को हराया US Open Tennis किताब की बात करें ये 1881 में शुरुआ था ये 149 उस उपन का एडिसन था ये देखे आपको इमेज में दिखाए दे रही है ये हैं बियांका एंडरुस्कू चलिए चलते हैं कोश्चन नमबर 6 की तरफ बादितों के लिए मुबाइल एप बिक्सित करने के लिए कौन से बैंक ने Defodil Software Private Limited का चैन किया है इसका सही आंसर है RBI ने RBI ने दिखे बादितों के लिए मुबाइल एप बिक्सित करने के लिए Defodil Software Private Limited का चैन किया है भारती रेजर बैंक ने एक मुबाइल फोन आधारित एप्लिकेशन विक्सित करने के लिए एक वेंडर का चैन किया बामबे कोट ने कहा है कि इसे यूज करने के लिए हमें इंटरनेट कनेक्शन की आउ सकता नहीं होगा जो दिरिश्टी बादित लोगों को मुद्रा नोटों की पहचान करने में मदद करेगा डॉफ्टिल सौफ्ट्वेर प्राइबेट लिम्टेड ने इस अप्लिकेशन को विक्सित करने के लिए दिया गया है चलिए आपको RBI के बारे मत आते हैं RBI RBI का हैटकॉर्टर है मुंबई में प्रेज़ेंट गवर्नर है स्री सक्तिकांदास जो की 25 वे नंबर के गवर्नर है यह अपना पद 12 दिसंबर 2018 से है 1st गवर्नर Sir Osborne A. Smith Non-Indian 1st Indian गवर्नर C.D. D. Smoke 1st Indian Lady गवर्नर K.J. Udashi लोगो एम्बलम में Panther and Palm Terry है इसका राष्ट्रे करन एक जनवरी 1949 को हुआ था RBI एक रुपे के Note और सिक्को को छोड़कर सारे Notes को इसू करता है Currency Notes में 15 language यूज की हुई है चलिए चलते है Question No.7 की तरफ गुहाटी असम में पूर्वत्तर परिशत 219 के 68 पूर सत्र का अध्यच कौन है इसका सही अंसर है Option No.A. Amissa Amissa गुहाटी असम में पूर्वत्तर परिशत 219 के 68 पूर सत्र के अध्यच है Amissa ने असम Administrative Staff College में North Eastern Council 219 के 68 पूर सत्र में जिसमें की पूर्वत्तर के आर्थिक और समाजिक विकास के लिए Nodal Agency में आठ राज सामिल जिसका मेजमानी Amissa ने किया आठ पूर्वत्तर राज में असम, अरुनाचर प्रदेश, मनिपूर, तिरिपूरा, मिजोरम, मेगाले, नागालेंड और सिक्कीम के राजपालो और मुख्य मंत्री ने इसमें भाग लिया चलिए चलते हैं कोशन नमबर एट के तरफ नौन परफार्मिंग असेट, असेट्स NPA की बिकरी के लिए सरकार दोरा चलाया गया है बैंक ने 11 NPA अकाउंट्स के लिए असेट्स रिकर्स्ट्रेक्शन कमपनी NBFC बैंक को, वित्तिय संस्थानों को, बिट्स के लिए अमंतिर्थ किया है चलिए आपको बताते हैं PNB के बारे में PNB, PNB का हेटकॉर्टर एड न्यू डेली PNB का फुल फॉर्म पंजाब नेस्नल बैंक PNB का गठन 19 मई अठासो चौरानमे में हुआ था इसके टैक लाइन है The Name You Can Bank Upon First Chairman, Sardar Singh, दयाल Brand Ambassador, बिराट कोली जी है CEO की बात करें तो सुनिल कुमार महता जी है जो की आपको इमेज में दिखाई दे रहे होंगे Question No.9 केंद्रिय प्रियाण मंत्री वन संसाधन संस्थान के पांचवे दिच्छान समारो को कहां सम्मोदित किया इसका सही आंस्वर है दहरादुन दहरादुन में केंद्रिय प्रियाण मंत्री वन अनुसान संस्थान के पांचवे दिच्छान समारो को सम्मोदित किया दिच्छान समारो उत्रादुन के कैप्टल दहरादुन में हुआ चलिए आपको दहरादुन के उत्रादुन के बारे मताते हैं उत्रादुन उत्रादुन का गठन 9 नौम बर 2000 में हुआ था उत्राखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री स्री त्रिवेन सिंग रावज जी है वर्तमान गौवर्नर स्री मती बेबी रानी मौर्या जी है कैप्टल दहरादुन फस्ट सियम नित्यानन स्वामी फस्ट गौवर्नर एसेस बर्नाल लोग सबा सीट की बात करें तो 5 राज सबा सीट तीन टोटल डिस्ट्रिक यहां पे हैं तेरा स्टेट सिंबल ओफ उत्राखंड की बात करें स्टेट ट्री है लालु गुरांस फ्लावर ब्रह्मा कमल एनिमल एल्पाइन मस्क डियर स्टेट बर्ट की बात करें तो हिमालियन मोनल फेमस वैली फूलो की गाटी उत्राखंड में ही है को मैब में दिखाते हैं उत्राखंड यह देखें उत्राखंड चलिए चलते हैं कोश्चन नमबर 10 की तरफ सीरियाई तुर्की सीमा और उत्री सीरिया पर सुरची छेट के लिए किन देशों ने अपना पहला सयुक्त गस्त किया इसका सही आंसर है तुर्की एंड उस मिलेटरी तुर्की एंड उस मिलेटरी ने सीरियाई तुर्की सीमा और उत्री सीरिया पर सुरची छेट के लिए देशों ने अपना पहला से युक्त गस्त किया तुर्की, तुर्की का कैप्टल है अंकारा यहां के प्रिसिडेंट है रिसेप ताइफ इर्डोगन जो कि आपको इमेज में दिखाए दे रहे हैं करंसी है लियरा नैशनल डे 29 अक्टूबर को मना जाता है हाइस्ट माउंटन की बात करें तो अरारत लारजेस्ट लेक है वैन नैशनल सिंबल की बात करें तो नैशनल गेम है हॉयल रेस्टलिंग, नैशनल अलिमल, ग्रे ओल्फ, नैशनल फ्लावर, तुलिफ पारल्लेमेंट नेम की बात करें तो Grand National Assembly आईए आपको मैप में दिखाते हैं तुर्की ये हैं तुर्की चले चलते हैं question number 11 की तरफ महराष्ट में AURIC का उद्गाटन किस ने किया? Who inaugurated the AURIC in महराष्टा? इसका सही answer है option number B नरेंद मोदी नरेंद मोदी ने महराष्ट में AURIC का उद्गाटन किया नरेंद मोदी ने औरंगाबाद के ओद्धिक सहर AURIC का उद्गाटन किया औरंगाबाद महराष्ट में भारत का पहला ओद्धिक स्मार्ट सहर है इस कारिक्रम का उद्देश भारत सरकार के स्मार्ट सहरों के कारिक्रम को बढ़ावा देना है AURIC का भारत का पहला ग्रीन फिल्ड स्मार्ट सिटी है चलिए चलते हैं कोश्चन नमबर 12 की तरफ चीन कौन से देश में विकास परियोज नव के लिए एक बिलियन डॉलर का निवेज करेगा इसका सही आंसर है पाकिस्तान चीन पाकिस्तान में विकास परियोज नव के लिए एक बिलियन डॉलर का निवेज करेगा चलिए आपको बताते हैं चाइना के बारे में चाइना, चाइना की कैप्टल है बीजिंग, चाइना के प्रेसिडेंट है जी सिंपिंग, करेंसी यहां की एरेन बिन भी, नैशनल डे एक अक्टूबर को सेलिबरेट किया आता है, हाइस्ट माउंटन, माउंट एवरेस्ट, एब भी हैस बिन बैंड इन चाइना सिंस 2009, चाइ नैशनल फ्लावर, बलं भ्लॉसम है, पारल्लेमेंट नेम की बात करें तो नैशनल पीपल्स काउंग्रेस है, आई आपको मैप में दिखाते हैं, यह है चाइना, चलते हैं कोश्चन नम्र थर्टीन की तरफ, वित्य मंत्री ने 100 लाग करोड की बुनियाती धाचा नाव को लाग्य करने के लिए छेज़ सदस्य कारभल का गठन किया, कोश्चन नम्र फोटीन, राज्थान के राजपाल की रूप में किसने सपत ली, हो टूक ओथ हास दा गोवर्नर आफ राज्थान, इसका सही आंसर है कलराज मिष्र, कलराज मिष्र ने राजथान के के मुख्य नियादिस स्रीपती रवींद्र भट ने पत की सपत दिलाई चलिए आपको राजस्थान के बारे मताते हैं राजस्थान स्टेट सिंबल की बात कियें तो स्टेट ट्री है केजरी फ्लावर है रोईडा एनिमल है चिंकारा एंड कैमल स्टेट बर्ड गोदावन स्टेट डैंस की बात करें तो घूमर है कोश्चन नमबर 15 पीटी आई के अध्यच और पाध्यच के रूप में किसे चुना गया है इसक असीगड कीला किस राज में इसती थे इसका सही अंसर है हर्याणा तीगड कीला हर्याणा राज में इसती थे आंसर आफ एस्टरडे कोश्चन नारवे राज में भारत के अगले नो नियुक्त राजदूत कौन बने हैं इसका सही अंसर है डाक्टर भी भाला भासकर डाक्टर भी भाला भासकर नारवे राज में भारत के अगले नो नयुक्त राजदूत बने हैं कोशन आफ दे मेक इनडिया पहल के तहथ मुंबई मैट्रो कोच का सुभारम किसना किया इसका आंसवर आपको कमेंड बॉक्स में कमेंड करके बताना है पीके स्मार्ट स्टेडी चैनल को सब्सक्राइब करें तथा साथ ही में पेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो दुरंत मिल सके